om shanti. आज 26 जनवरी 2024 मीठे प्यारे बाबा की साकार मुरली के 10 मुख्य पॉइंट्स सुनते हैं। पहला है, बाबा कहते मीठे बच्चे तुम्हें अब शांति धाम और सुख धाम जाने का सहारा मिला है। है ना, इतनी बड़ी बात है। बाबा कहते तुम्हें शांति धाम और सुख धाम जाने का सहारा मिला है। तुम बाप को याद करते करते पावन बन कर्मातीत हो अपने शांति धाम चले जाएंगे। ठीक है, क्या कह रहे बाबा, तुमको इतना बड़ा सहारा मिला है, जिसको सारी दुनिया ढूंढ रही है, वो हमें सहारा मिला है जो कि हमें शांति धाम सुख धाम का रास्ता बता रहे हैं और कर्मातीत बना करके शुद्ध पावन बनाकर अपने साथ ले जाएंगे। ठीक है, दूसरा पॉइंट है प्रश्न, बाप की पुचकार किन बच्चों को मिलती है, बाप का शो कैसे करेंगे? दो बातें बाबा ने पूछी, बाप का पुचकार किन बच्चों को मिलता है और बाप का शो कैसे हमें करना है। उत्तर है, जो बच्चे वफादार हैं, सर्विसेबल हैं और बहुत मीठे हैं, कभी किसी को दुख नहीं देते हैं, तो ऐसे बच्चों को बाप की पुचकार मिलेगी, है ना, लाड प्यार मिलेगा। जब तुम बच्चों का आपस में बहुत बहुत लव रहे, कभी भी भूले ना हो, मुख से दुख देने वाले बोल ना निकले, सदा भाई भाई की रूहानी दृष्टि रहे, रूहानी प्यार रहे, तो बाप का शो कर सकेंगे। ठीक है, तो बाबा ने क्या सिखलाया? बाबा कह रहे हैं क्या करना है, वफादार बनना है, सर्विसेबल बनना है, बहुत मीठा बनना है और आपस में रूहानी प्यार से, रूहानी दृष्टि से एक दो के साथ रहना है और बहुत मीठा बनना है। बाबा कहते तुम मेरे लाडले सिकलदे बच्चे हो, तुम किसी को दुख नहीं दे सकते, है ना। तो अभी बाबा का शो होगा। बाबा कहते ऐसे बहुत हैं बच्चे जो उल्टी सुल्टी भूले करते हैं, चुगली करना, अरीस करना, हसद करना, हसद में किससे कंपटीशन की भावना रखना, ईर्ष्या जैसे कह सकते हैं, तो ये भी कर्म है, है ना। खुद का मन तो खराब होता है ना कि आत्माएं खुद तो पुरुषार्थ नहीं कर पाती हैं, तो ऐसी खराब बात दूसरी आत्माओं को बोलेगी ना, उसका पुरुषार्थ हो पाएगा ना खुद का हो रहा है, है ना। तो ऐसे बच्चे कभी बाबा के दिल पर नहीं चढ़ सकते हैं। तो हमें ऐसा नहीं करना है, क्योंकि हमने तो बाबा का शो करना है।
तीसरा पॉइंट है, बाबा कहते तुम मुझे याद करो, धन दौलत मकान बच्चों आदि में बुद्धि अब नहीं जानी चाहिए, तभी कर्मातीत अवस्था को पा सकेंगे, नहीं तो नहीं पा सकेंगे। फिर क्या होगा, नहीं पा सकेंगे तो फिर सजाएं खानी पड़ेंगी, है ना। तो बाबा कहते विचार सागर मंथन करते रहो और खुशी में रहो, सिर्फ बाप को याद करो। चौथा पॉइंट है, बाबा बता रहे हैं आज कि ये दुनिया कैसी है और आने वाली दुनिया कैसी है। बाबा कहते देखो कल पहले मुआफिक यहाँ विनाश तो होना ही है, है ना। अभी तो रहने की जगह रही नहीं है, ये अनाज भी नहीं है, खाएंगे कहाँ से। बाबा कहते अमेरिका जैसे देश भी करोड़ों भूखे मरने वाले, वहाँ पर भी नेचुरल कैलामिटीज ऐसी आएंगी, लड़ाई लग जाएगी, अनाज कहाँ से लाएंगे, बहुत भयानक लड़ाई लगेगी। बाबा ने देखो आज से कितना समय पहले की ये मुरलियाँ हैं, तो बाबा ने कहा साकार की मुरली है, लड़ाइयाँ इतनी भयानक होगी क्योंकि बाबा कहते बहुत सामान उन्होंने तैयार किया है तो यूज़ तो करेंगे ना, लड़ाई का इतना सामान है, है ना। तो नेचुरल कैलमिटीज मदद करेगी विनाश में। और उसके बाद, उसके बाद बाबा कहते तुम नई दुनिया में जाएंगे, यहाँ तो ज़मीन सड़ गई है, अनाज पूरा निकलता भी नहीं है, वहाँ पर ज़मीन भी तुम्हारी बहुत शुद्ध होगी और सारी ज़मीन पे तुम्हारा राज्य होगा, शुद्ध भोजन मिलेगा। यहाँ तो बाबा कहते देखो कैसे जानवरों को पका कर खा लेते हैं, मनुष्य कैसा हो गया है। लेकिन बाबा तुमको बहुत सुख की दुनिया में ले जा रहे हैं, तो ऐसे बाबा का बहुत बहुत शुक्रिया मानना चाहिए। पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते बाप को याद करो तो तुमको खुशी रहेगी, है ना। आत्म अभिमानी होकर रहो, फिर विकार की कोई बात उठ ही नहीं सकती। इसलिए बाबा कहते अशरीरी भव, फिर क्रिमिनल ख्यालात उठते ही क्यों है। शरीर को देखने से गिरते हो, देखना है आत्मा को। हम आत्मा हैं, सामने वाले भी आत्मा हैं, ऐसे रहेंगे तो पाप कटते जाएंगे और श्रेष्ठ कमाई जमा होती जाएगी। तो कमाई के लिए बाबा कहते सवेरे का समय बहुत अच्छा है, सिवाय बाप के और किसी को नहीं देखो, किसको देखने की इच्छा नहीं होनी चाहिए, एक बाबा के सिवाय। छठा पॉइंट है, बाबा ने इसमें भी आत्मा का पाठ पक्का कराया। बाबा कहते देखो भ्रिकुटी के बीच में स्वयं को फील करो, मैं अजब सितारा भ्रिकुटी के बीच में चमक रहा हूँ, शिव बाबा का प्यारा हूँ, है ना। बाबा कहते नारा भी लगाते ना कि हम आत्मा भाई भाई, हिंदुस्तानी पाकिस्तानी बौद्धि सब भाई भाई ऐसे बोलते हैं, लेकिन बाबा कहते अर्थ नहीं जानते हैं।
अगर अर्थ समझें, एक पिता के बच्चे हैं, उस नाते सब भाई भाई हैं, तो तुम्हारा आपस में फिर कितना लव होना चाहिए, है ना। सतयुग में जानवरों का भी आपस में बहुत लव है। बाबा सिखला रहे हैं कि सतयुग में जानवर भी प्यार करते हैं और यहाँ मनुष्य क्या है, मनुष्य मनुष्य की जान का दुश्मन बना हुआ है। कारण देह अभिमान, देह मान में आकर एक दूसरे को तंग करते हैं, ग्लानि करते हैं। बाबा कहते तुम्हें आपस में बहुत प्यार से रहना है। अगर मुझसे कोई उल्टा अक्षर निकल जाए तो फौरन कहना चाहिए I am sorry, है ना, क्योंकि हमको बाप के फरमान पर चलना है और बहुत मीठा बनना है, ठीक है। और सातवां पॉइंट है, हमें बाबा की श्रीमत पर चलना है, फरमान पर चलना है, ना फरमान बरदार नहीं बनना है, किसी को दुख नहीं देना है। ये बाबा ने एक बात समझाई, बाबा कहते जैसे कोई सिपाही की जॉब पे है, है ना, तो कोई जैसे चोर आदि होते हैं, है ना, तो उनसे सच निकलवाने के लिए मारना भी पड़ता है, या मिलिट्री वालों को भी लड़ाई भी करनी पड़ती है। तो बाबा कहते सो तो जॉब है जैसा वो तो करना पड़े, सिर्फ तुम अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो तो बेड़ा पार हो जाएगा। आठवां पॉइंट है, बाबा कहते तुम बाप की श्रीमत पर चलो, इसमें आशीर्वाद की बात नहीं है। आशीर्वाद श्रीमत पे चलेंगे तो अपने आप ही मिल जाएगा। बाबा कहते मैं टीचर हूँ, मैं आशीर्वाद नहीं देता हूँ, तुम पढ़ो, अपने मैनर्स श्रेष्ठ बनाओ तो ऊंच पद मिलेगा। अपना रजिस्टर रोज अपने आप खुद देखो, कोई तो बहुत मीठा होकर भी चलने वाले हैं, हर बात में राजी भी रहते हैं। बाबा ने कहा तुम रोज अपनी कचहरी लगाओ, है ना, बाबा हर एक के लिए कह रहे हैं कि तुम रोज कचहरी लगाओ, कोई भूल तो नहीं हुई, ऐसा नहीं कि भूलें हो रही है और हम अपने आप को अपना वकील नहीं बनना है। अपने आप को सुधारने के लिए अपने ऊपर नज़र रखनी है, हमने कोई भूल तो नहीं की, किसी को दुख तो नहीं दिया, क्योंकि मेरा पिता तो सुख दाता है, दुख हरता है, तो मुझे भी सबको सुख देना है। उल्टा सुल्टा मुख से कभी भी नहीं बोलना, कभी भी ला अपने हाथ में नहीं उठाना। ला हाथ में उठाना माना कोई आपस में किसी की बात है और हम बीच में जाके अपने हिसाब से कोई फैसला देते हैं या कुछ करते हैं, तो उसको बाबा कहते हैं ला अपने हाथ में नहीं उठाना है, तुम्हारा काम है रिपोर्ट देना, है ना। निमित्त को किसी को भी बड़ों को रिपोर्ट कर दो और खुद न्यारे हो जाओ, ठीक है। और नौवां पॉइंट है, अपनी पावरफुल स्थिति में स्थित रहे मनसा द्वारा सेवा करने वाले नंबर वन सेवाधारी भव। अपनी पावरफुल स्थिति में स्थित रहना है हमें और मनसा द्वारा सेवा करनी है तो क्या बन जाएंगे नंबर वन सेवाधारी। बाबा कहते यदि किसी को वाणी की सेवा का चांस नहीं मिलता तो भी मनसा सेवा का चांस हर समय है ही। पावरफुल और सबसे बड़े ते बड़ी सेवा क्या है? मनसा सेवा। वाणी की सेवा सहज है, लेकिन मनसा सेवा के लिए पहले अपने को पावरफुल बनाना पड़ता है। वाणी की सेवा तो स्थिति नीचे ऊपर होते भी कर सकते हैं, लेकिन मनसा सेवा नहीं हो सकती, है ना। जो अपनी श्रेष्ठ स्थिति द्वारा सेवा करते हैं वही नंबर वन सेवाधारी फुल मार्क्स ले सकते हैं, ठीक है। तो मनसा सेवा करने के लिए मन बहुत शांत, शुभ भावनाओं से भरा हुआ होना चाहिए, तभी हम मनसा सेवा कर सकते हैं। तो बाबा कहते हैं इसके लिए कोई ये भी नहीं कह सकता कि हमें सेवा का चांस नहीं मिलता, है ना। हर एक को चांस है, जितना चाहे सेवा हम कर सकते हैं और नंबर वन सेवाधारी बन सकते हैं। दसवां पॉइंट है स्लोगन, लौकिक कार्य करते अलौकिकता का अनुभव करना ही सरेंडर होना है। बहुत सुंदर बात है। लौकिक घर गृहस्थ में जो भाई बहनें रहते हैं, कईयों को बन मन में बड़ा रहता है कि हम समर्पित क्यों नहीं हुए, हमें बाबा पहले क्यों नहीं मिले। तो बाबा ने बहुत सुंदर बात बताई कि लौकिक कार्य करते भी क्या सोचो, हम अलौकिक कार्य कर रहे हैं, हम यहाँ सेवा अर्थ रहे हुए हैं, तो उनका जीवन भी कैसा होगा, सरेंडर जैसा ही, समर्पित जैसा ही, और उतना ही ज़्यादा फल भी मिलेगा जैसा कि समर्पित आत्माओं को मिलता है, है ना। गृहस्थ में रहने वाले भी समर्पित भाव से रहें, बहुत ऊंच पद के अधिकारी बन जाते हैं। ओम शांति।